Jeevantikapujan. यह व्रत Shravan महीने के प्रत्येक शुक्रवार को रखते हैं। इस व्रत से संबंधित देवता है जीवंतिका अर्थात जीवती देवी। यह देवी छोटे बच्चों का संरक्षण करती है। इस व्रत में Shravan मास के पहले शुक्रवार को भित्ति पर चंदन से जीवती का चित्र बनाकर स्त्रियां उसकी पूजा करती है। आजकल छपे हुए चित्र की पूजा की जाती है। परंपरा के अनुसार Shravan के प्रत्येक शुक्रवार को सायंकाल में जिनके बच्चे हैं उन पांच सुहागिनों को घर बुलाकर हल्दी कुमकुम लगाकर दूध शक्कर एवं भुने हुए चने प्रसाद के रूप में देते हैं। Shravan महीने के शुक्ल पक्ष के अंतिम शुक्रवार को एक व्रत किया जाता है, वह है Varadlakshmi व्रत। यह व्रत करने का अधिकार किसे है किसे नहीं, यह स्पष्ट करने के लिए शास्त्रकारों ने एक सिद्धांत बताया है। इसके अनुसार पहले यह व्रत जिसने किया है उसकी अनुमति ली जाती है और बिना चुना लगाया हुआ खाने का नागबेली का पान एवं सुपारी का बीड़ा बनाया जाता है। जो व्यक्ति यह व्रत रखने की इच्छा रखता है वह इस बीड़े को चबाकर उसका गोला अर्थात तांबुल बनाता है। यह तांबुल व्यक्ति अपने उत्तरीय में अर्थात उपरने में बांधकर रखता है। अगले दिन तांबुल रखा वस्त्र लाल हुआ तो ही व्यक्ति यह व्रत कर सकता है, अन्यथा नहीं। इस व्रत की विधि में एक कलश रखकर उसमें श्री Varadlakshmi का आवाहन किया जाता है। दक्षिण भारत में Varadlakshmi व्रत आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष के अंतिम शुक्रवार को करते हैं। तिरुवादी, तिरुवायूर एवं तिरुपुत्तूर यहाँ के देवालयों में लक्ष्मी जी ने स्वयं शिवजी की पूजा की, ऐसी लोगों की मान्यता है। इसीलिए ये देवालय इस व्रत पालन के लिए विशेष पवित्र है। इस व्रत के फलस्वरूप पुत्र प्राप्ति, समृद्धि एवं धन धान्य प्राप्ति होती है। Shravan महीने में और एक व्रत बड़ी मात्रा में किया जाता है, वह है Kajjalee Truteeya.
यह व्रत Shravan कृष्ण तृतीया को किया जाता है। इस व्रत से संबंधित देवता है श्री विष्णु। इस दिन गेहूं, चना और चावल के आटे में घी एवं मीठे पदार्थ डालकर उससे विविध मिष्टान्न बनाए जाते हैं तथा चंद्रोदय के उपरांत इन्हीं मिष्टान्नों का भोजन करते हैं। इसलिए इस व्रत को सातुड़ी तीज भी कहा जाता है। कुछ स्थानों पर यह व्रत भाद्रपद कृष्ण तृतीया को करते हैं, परंतु वास्तव में यह व्रत Shravan कृष्ण तृतीया को ही करना चाहिए।